स्वागत है आपका Aaj ki Charchaa में। सबसे पहले खुशखबरी, जो शोएब एंड दीपिका के यहाँ बेबी बॉय ने जन्म लिया है, उनको इस बात के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद और पूरी फैमिली को इस बात के लिए मुबारकबाद। किस्मत वाले हैं कि उनको ये देख मौका देखने को मिला। लोग काफ़ी दिनों तक इस बात का इंतज़ार करते हैं और घर के अंदर जब पहली खुशी आती है तो वाकई में बहुत खुशी की बात होती है, तो इसलिए उनको बहुत बहुत मुबारकबाद इस खुशी के मौके पर। अल्लाह से दुआ है कि दोनों बेबी बॉय भी और दीपिका भी बिल्कुल ठीक और स्वस्थ हों। इस खुशखबरी को सबसे पहले शोएब ने अपने एक पोस्ट से दिया था कि जिसमें उसने बताया था कि बेबी बॉय हमको मिला है। और इसके बाद तो सोशल मीडिया पर जैसे बाढ़ से आगे काफ़ी लोगों ने अपने कैप्शंस और ये सब लगाए। साथ ही साथ कुछ ऐसे यूट्यूबर जो बेसिकली सेंसेशन में विश्वास करते हैं और समझते हैं कि अगर वो कुछ ऐसी चीज़, ऐसी न्यूज़ देंगे तो वो ज़्यादा पॉपुलर होंगे, वो चीज़ ज़्यादा वॉच की जाएगी, ज़्यादा व्यूज़ आएंगे। तो ऐसे ही देख भ्रमित या कहिए मिसगाइडेड जो एक यूट्यूबर हैं, उन्होंने बहुत ही गलत तरीके से कैप्शन लगाया और वो भी ख़ास तौर से उस बच्चे के लिए, जो बहुत ही अफसोस और शर्मनाक बात। चाहे आप किसी से क- कुछ भी अपने विचार रखते हों, लेकिन आप किसी के लिए इस तरह की बातें नहीं कर सकते जो बेसिकली नैतिकता के पूरी तरह से ख़िलाफ़ है। सिर्फ व्यू पाने के लिए आप जो है इस तरह की बातें करेंगे, आप कुछ भी कह सकते हैं, किसी के बच्चे के लिए कोई भी ऐसी बात फैला सकते हैं। मैं तो यही कहूँगा कि जो व्यूअर्स हैं वही इस बात का जवाब दें, इस तरह के लोगों को टोटली बैन करें और उनको देखना और करना बंद कर दें। चलिए छोड़ते हैं ऐसे लोगों की ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन देखकर बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा तो इसलिए जिक्र आ गया और कहना बनता है, जिससे कि आप लोग भी थोड़ा सा सावधान रहें, सजग रहें कि इस तरह की चीज़ों को किसी भी तरीके से प्रमोट ना किया जाए और ना इस इस पर विश्वास किया जाए। इसके साथ ही जो है कुछ और बातें भी दिमाग में आती हैं जो बेसिकली पिछली दिनों हुई हैं। एक तरह से पूरी प्रेगनेंसी का जो पीरियड है ना, वो आंखों के सामने एक, एक बार घूम जाता है। पहले तो ये प्रेगनेंसी बड़ी सस्पिशन में रही, काफ़ी दिनों बाद इस इसके डिक्लेरेशन हुआ। उसके बाद में लोग अपने कयास लगाने लगे कि ये कब का है, जब सबा जब ये सबा की शादी चल रही थी और उसी टाइम से पहले की बात है, और जब ही सारी शॉपिंग चल रही थी और सारी जो है इधर से उधर आना जाना, मोदा से मोदा से लखनऊ, लखनऊ से बॉम्बे, बॉम्बे से लखनऊ, ये सब चल रहा था। उसके बाद में सस्पिशन और ज़्यादा मतलब बढ़ता चला गया कि जब इन्होंने एक बार भी डॉक्टर्स को नहीं दिखाया, किसी तरह की रिपोर्ट के बारे में कोई डिस्कशन नहीं होता था। यहाँ तक कि देखिए फैमिली में पहला मेंबर आ रहा है तो ये इतनी खुशी की बात होती है। अधिकतर जो है रोज़ ही इसके बारे में कोई ना कोई चर्चा घरों में होती है। लेकिन ये फैमिली थोड़ा सा अलग बिहेव कर रही थी कि फैमिली के बारे में और प्रेगनेंसी के बारे में सिर्फ दीपिका ही कुछ अपडेट देती थी और दीपिका ही अपने व्लॉग में कुछ बताती थी। इसके अलावा कोई भी फैमिली मेम्बर कुछ ज़्यादा इस बारे में बात ही नहीं करता था। कभी-कभी शोएब अपने व्लॉग में दिखाते थे, जब वो दीपिका के साथ होते थे तभी दिखाते थे सिर्फ। उसके अलावा वो भी कभी उस बात का जिक्र नहीं करते थे। और अगर बात करें बाकी फैमिली मेम्बर्स की, भरा पूरा परिवार है, काफ़ी सारे लोग रहते हैं, बच्चे भी हैं जो बेसिकली अब बड़े हो गए हैं और घर में बुज़ुर्ग भी हैं, लेकिन किसी ने भी कभी भी बच्चे के बारे में कुछ बात ही नहीं करते थे कि बच्चा घर में आने वाला है तो ये खुशी है, हमको ये करना है, हमको वो करना है, ऐसा होगा या वैसा होगा, किसी भी तरीके की या फिर दीपिका को होने वाली किसी भी तरह की परेशानी के बारे में भी फैमिली मेम्बर कोई भी जिक्र नहीं करता था। सिमिलरली लोग जो है इस टाइम पर जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसका बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, उसको पैम्पर्ड करते हैं, ये सब करते हैं। पर ये फैमिली में थोड़ा सा ये सब बिल्कुल निर्धारित रहा। और अगर बात करें ट्रेडिशंस की, यानी कि रिचुअल्स की, और जो हमारी परंपराएं हैं, तो वो परंपराओं के अनुसार भी कुछ रिवायत हैं कि बेबी शावर या फिर गोद भराई, ये सब चीज़ें की जाती हैं। वो भी इस फैमिली ने कभी करी नहीं, उसको अलग-अलग तरीके से बहाने सिर्फ और सिर्फ दीपिका की तरफ से आए, बाकी और किसी की तरफ से तो आए नहीं। जबकि परिवार में देखा जाए तो खुशी का बहाना ढूंढते हैं और कोई भी खुशी घर में आने वाली हो तो उसको सेलिब्रेट करने में किसी तरीके से कमी नहीं छोड़ते। अब अगर बात करें जैसे कि अभी अभी हमारे मेन चाइल्ड यानी कि शोएब जी का बर्थडे था, तो वो बर्थडे के आप अगर देखें तो कितने दिन से उसकी चर्चा हो रही थी और उसको ऐसा एक एपिक इवेंट बना दिया कि उसको रोज़ ही उसके बारे में कुछ ना कुछ आता था और कुछ ना कुछ बातें होती थी। तो इस तरह से घर में एक नया मेहमान आने वाला है और जो बेसिकली देखा जाए तो परिवार को, हमारी हिंदुस्तानी परंपरा में कहते हैं कि परिवार को आगे चलाने वाला, उसके बाद में भी उसके बारे में किसी तरीके से कोई और बातें नहीं होती। चलिए अब बात करते हैं कुछ संयोगों की। एक संयोग, सबा अचानक ही वहाँ से अपना जो है सो कॉल्ड हनीमून और कश्मीर टूर छोड़ के, जो बेसिकली बहुत अच्छा चल रहा था, वो दबा दब उसके ब्लॉग्स आ रहे थे, उसको बड़ा हाई व्यूअर्स मिल रहे थे, तो वो वहाँ से छोड़कर अचानक आती है और अचानक आने में वो सीधे के सीधे बॉम्बे आती है। और बात ये थी कि भाई भाई का बर्थडे है, अगर भाई के बर्थडे की बात कहो तो ये डेट तो पहले से ही फिक्स थी, तो ये डेट तो सबको पता थी, लेकिन वो वहाँ से छोड़कर सीधे वहाँ तक आती है। कुछ ही दिन पहले जो दीपिका की मम्मी हैं वो मम्मी आके रहने लगती हैं, पूरा एक तरह से एक फ्लैट में वो रहने लगती हैं। ये संयोग की बात है। फैम, फैमिली में कभी भी बच्चे का जिक्र होता था तो सबसे पहले जो सबके मुंह से निकलता था कि आएगा, बॉय, इस तरीके से बात की जाती थी। फिर बाद में ये ये सोच के कि भाई हम ये क्या कह रहे हैं मतलब पहले से किसी को कभी भी पता नहीं होता तो हमेशा ये कहा जाता था कि आएगी या आएगा, लात मार रहा है या मार रही है, इस तरीके से उसके बाद में फिर इस तरह के सेंटेंसेस आते थे। तो कुल मिला के ये है कि बार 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 ऐसा कुछ इंडिकेशन आ रहा था जैसे कि उनको पता है कि इसका मतलब उनके यहाँ बेबी बॉय ही आने वाला है। और लोगों को ज़्यादा पता ना चले तो इसलिए छुपाने की कोशिश की जा रही थी। ये सारी बातें ही ऐसा लगता था जैसे पर्दा डालने के लिए हो रही हैं। तो फिर असलियत क्या थी कि फैमिली में सब कुछ सबको पता था, पर अगर इसको भी अगर माना जाए तो कुछ बातें इसके विरोधाभास में भी हैं, इसके अलग भी हैं, इसके नेगेटिव भी हैं कि अगर इन सबको ये पता था कि भाई अभी ये बेबी बॉय आने वाला है तो फिर कुछ चीज़ें इनके घर में अगर देखी जाएँ तो घर जो बन रहा है वो अभी इस स्टेज में नहीं है कि यहाँ पे कोई बेबी, नया बेबी आ सके और वो सुरक्षित और सेफ़ तरीके से वो रह सके, क्योंकि सारे घर में ये सब कुछ फैला हुआ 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 है और डस्ट और ये सब का माहौल बहुत ज़्यादा है। फिर किसी भी हालत में क्या ये लोग ऐसे तो नहीं रखना चाहेंगे ना बच्चे को कि इसी कंडीशन में रखें, तो डेफिनेटली इन लोगों ने कहीं ना कहीं प्लान किए रखा होगा कि बेबी को हमने किस कमरे में रखना है और वो कमरा किस तरीके का होना चाहिए। तो उस हिसाब से तो घर बिल्कुल तैयार नहीं है और अगर ये चाहते तो तैयार हो सकता था। तो ये चीज़ें दिखाती है कि ये जो है अनएक्सपेक्टेड था। और ये जो बात की जा रही है कि ये अचानक ही हुआ, तो ये इस बात को शो करता है। अगर दोनों ही बातें देखने की कोशिश करें, जो पहले संयोग के नाम पे मैंने बताई और फिर बाद में ये जो घर और ये सब की बात थी, तो अगर दोनों बातों को देखने के लिए तो दोनों तालमेल नहीं खाती तो ठीक से पता नहीं चलता। तो फिर कौन सी चीज़ ऐसी है जो दिख नहीं रही है और जो छिप रहा है? कहीं ये वही सब तो नहीं कि जो लोग काफ़ी दिनों से बोल रहे थे। चलिए ये सब तो होता रहेगा, क्योंकि बेसिकली आप घर में खुशी आई है तो सबको खुशी मनानी चाहिए। और हम अल्लाह से भी दुआ करेंगे कि बेबी और मदर यानी कि दीपिका दोनों ही ठीक होकर अपने घर आएँ और इन खुशियों को पूरा करें। और अल्लाह करे कि बच्चा पूरी तरह से स्वस्थ हो, जो बेसिकली प्री मैच्योर हुआ है तो अब इसको उसकी देखभाल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मे बी मेडिकल एड की ज़्यादा ज़रूरत है कि उसको हॉस्पिटलाइज में रखा जाए, कंडीशन में रखा जाए, आईसीयू वगैरह में रखा जाए या घर पे रखा जाए। लेकिन फिर भी अगर घर पे भी रखा जाता है तो बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत है। तो अल्लाह से दुआ करेंगे कि वो स्वस्थ रहे और अच्छे अच्छे तरीके से आगे डेवलप हो। तो इस ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं, इन खुशियों में ही ख़त्म करते हैं। और आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ख़ुश रहें और सब लोगों को खुश रखें। और आखिर में अपने रिश्तों की कदर करें, क्योंकि ये रिश्ते ही हमको आगे लेके जाते हैं, यही ज़िंदगी की चाबी है। शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।